सभी बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। क्लास की हम शुरुआत करेंगे और आज कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे? अरे कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे? हाँ कौन सा पढ़े? अरे प्लास्टिड यानी लवक, लवक पढ़ेंगे आज। ये जो लवक होता है ये प्लांट में पाया जाता है, पता है ना, एनिमल में नहीं पाया जाता, ठीक है। और प्लास्टिड जो नाम है वो किसने दिया? हिकल ने दिया, है ना। और प्लास्टिड पादपों एवं कुछ जीवाणुओं में पाए जाते हैं। सिम्पर ने लवकों को कितनी श्रेणियों में बांटा? भैया तीन श्रेणियों में बांटा। तीन श्रेणियां कौन कौन सी है देखो, पहली है यहाँ पर ल्यूकोप्लास्ट, रंगहीन लवक होता है, रंगहीन लवक यानी इसमें कोई भी कलर नहीं होता है। दूसरा यहाँ पर हम पढ़ेंगे क्लोरोप्लास्ट यानी हरित लवक, यानी इसमें रंग तो होता है, कौन सा होता है? हरा रंग होता है। तीसरा यहाँ पर हम पढ़ेंगे क्रोमोप्लास्ट, ये कैसा होता है? रंगीन लवक होता है, इसमें भी कलर होता है लेकिन ये हरा रंग नहीं देता। हरा रंग कौन देता है? हरा रंग तो ये दे देगा ना क्लोरोप्लास्ट, है ना। बाकी जो रंग है वो कौन देगा? क्रोमोप्लास्ट देगा। तो लवक को तीन भागों में बांटा, किसने बांटा? सिम्पर ने बांटा, ल्यूकोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट, ठीक है। अब देखिए ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट है वो कैसे होते हैं? रंगहीन लवक होते हैं, इनमें कोई भी कलर नहीं होता। इनका कार्य कैसा होता है? संग्रह करने का काम होता है, ये स्टोरेज करने का काम करते हैं। इनमें वर्णक नहीं पाए जाते। अब वर्णक ही नहीं पाए जाएंगे तो कलर आएगा क्या इनमें? कलरलेस होते हैं, इसलिए ये भूमिगत भागों में पाए जाते हैं। मुझे एक बात बताओ, प्लांट का कौन सा हिस्सा है जो भूमिगत भाग में रहता है? कौन सा हिस्सा रहता है? रूट वाला रहता है ना। और रूट में आपको पता है कोई कलर नहीं होता क्योंकि वहाँ पर लाइट नहीं पहुँच पाती है ना। और ये रूट वाला पार्ट क्या काम करता है? अरे भाई भोजन को संग्रह करने का काम करता है ना, खनिज लवण निकालता है भूमि से और फिर स्टेम तक पहुंचाने का काम करता है, करता है कि नहीं करता, है ना। तो ये जो ल्यूकोप्लास्ट है इनमें कोई भी कलर नहीं होता है। अब ये जो ल्यूकोप्लास्ट है ये भी आ, कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है। एल्यूरोप्लास्ट या फिर इसी का दूसरा नाम है प्रोटीनोप्लास्ट, दूसरा यहाँ पर एलाइयोप्लास्ट है और तीसरा यहाँ पर एमाइलोप्लास्ट है। तो नाम थोड़ा ध्यान रखना, एक जैसे से लग रहे हैं पर एक जैसे नहीं है। अब देखो ये जो एल्यूरोप्लास्ट है इसी का दूसरा नाम क्या बताया? प्रोटीनोप्लास्ट बताया, है ना। ये प्रोटीन का संग्रह करने का काम करता है। क्या करता है? प्रोटीन को संग्रह करने का काम करता है, नाम से पता चल रहा है। और एग्जाम्पल इसका मक्का यानी मेज, मेज किस में आता है? एल्यूरोप्लास्ट में आता है। एलाइयोप्लास्ट ये वसा का संग्रह करते हैं, फैट का क्या करते हैं? स्टोरेज करते हैं। उदाहरण अरंडी का भ्रूण पोष, ओके।
एमाइलोप्लास्ट, ये क्या काम करते हैं? कार्बोहाइड्रेट को स्टोरेज करने का काम करते हैं। एग्जाम्पल इसका गेहूं, वीट हो जाएगा, ठीक है। तो एल्यूरोप्लास्ट, एलाइयोप्लास्ट और एमाइलोप्लास्ट किसके भाग है? ल्यूकोप्लास्ट के भाग है। ल्यूकोप्लास्ट कैसा होता है? उसमें कोई भी कलर नहीं होता, कोई पिगमेंट उसमें नहीं पाया जाता, और भूमिगत वाला जो पार्ट है, है ना, वो उसमें पाया जाता है क्या? ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है। अब देखो क्रोमोप्लास्ट, ये जो क्रोमोप्लास्ट है ये कैसे होते हैं? रंगीन लवक होते हैं। ध्यान रखना, हरे रंग को छोड़ करके अन्य रंग क्या करते हैं? प्रदान करने का काम करते हैं। कौन? क्रोमोप्लास्ट, ठीक है। ये पुष्पों के दलों यानी पेटल्स और फलों यानी फ्रूट्स को क्या करते हैं? रंग प्रदान करने का काम करते हैं। और पत्तियों को कौन करता है? अरे पत्तियों को कौन करता है? क्लोरोप्लास्ट करता है, हरित लवक करता है ना। अरे करता है कि नहीं करता? करता है। उसमें क्या होता है? क्लोरोफिल होता है जो हरे रंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और ये जो है ये क्या करते हैं? पुष्प होते हैं ना, उनकी पेटल्स और जो फ्रूट को जो कलर आता है वो किसकी वजह से आता है? क्रोमोप्लास्ट की वजह से आता है। इनमें कैरोटीनॉइड्स क्या पाए जाएंगे? बिल्कुल पाए जाएंगे, ठीक है। जैसे कि, अ, कैरोटीन्स और जेंथोफिल आदि। और कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर देख लो, अल्फा कैरोटीन है ना, बीटा कैरोटीन और गामा कैरोटीन। ये जो बीटा कैरोटीन है ये विटामिन ए का क्या होता है? अच्छा सोर्स होता है, ठीक है। विटामिन ए किस में पाई जाती है बताना जरा, है ना। तो ये क्या था? क्रोमोप्लास्ट था। अब देखो ये कैरोटीनॉइड्स लाल, पीला और ऑरेंज आदि रंग क्या करते हैं? प्रदान करने का काम करते हैं। कौन सी? क्रोमोप्लास्ट की बात चल रही है। उसमें क्या पाए जाते हैं? कैरोटीनॉइड्स तो पाए जाते हैं, तभी तो ये कलर देते हैं। सिर्फ वो सिर्फ कौन सा कलर नहीं देते? हरा रंग छोड़, हरा रंग नहीं देते, बाकी कलर देते हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, टमाटर का लाल रंग किस वर्णक के कारण होता है? बहुत सिंपल और इजी क्वेश्चन है, हजारों बार पूछा गया है, लाइकोपीन। सीधा सीधा क्वेश्चन टिकता है, ठीक है। अब देखो क्रोमोप्लास्ट के प्रकार यहाँ पर देख लीजिए। क्रोमोप्लास्ट के प्रकार हैं, पहला यहाँ पर अपना रहेगा रोडोप्लास्ट। ये कैसा होता है? लाल शैवाल होता है और इसकी जो क्लास होती है वो कौन सी होती है? रोडोफाइसी होती है। वर्णक की बात करें, chlorophyll A, chlorophyll D, R phycocyanin, R phycoerythrin, ठीक है। ये इस रोडोप्लास्ट के क्या है? वर्णक है, ठीक है।
अब अगला यहाँ पर अपना देखिए फियोप्लास्ट। ये जो फियोप्लास्ट है भूरे शैवालों में क्या होता है, प्रेजेंट होता है। इसकी क्लास कौन सी होती है, फियोफाइसी होती है भाई, फियोफाइसी होती है। फियोफाइसी में ही भूरे शैवाल पाए जाते हैं। वर्णक की बात की जाए तो क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी और फ्यूकोजैंथिन यहाँ पर वर्णक के रूप में पाए जाते हैं। किसमें, फियोप्लास्ट में, ठीक है। अगला यहाँ पर अपना रहेगा क्रोमेटोफोर। क्रोमेटोफोर है ये नील हरित शैवाल यानी ब्लू ग्रीन एल्गी बीजीए और फोटोसिंथेटिक जीवाणु में क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है, ठीक है। तो ये तीन क्या थे, क्रोमोप्लास्ट के प्रकार थे। पहला कौन सा था, रोडोप्लास्ट था, दूसरा फियोप्लास्ट था और तीसरा यहाँ पर क्रोमेटोफोर था। समझ में आ गया। अब देखो, अब हम पढ़ेंगे क्लोरोप्लास्ट के बारे में। ये जो क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट यानी हरित लवक है ना, ये हरित लवक के शेप में सबसे ज़्यादा वेरिएशन किसमें देखने को मिलती है, शैवालों यानी एल्गी में देखने को मिलती है। सबसे ज़्यादा जो वेरिएशन है वो किसमें देखने को मिलती है, एल्गी में देखने को मिलती है। समझ में आ रहा है ना, ठीक है। ये जो क्लोरोप्लास्ट है इसकी साइज की बात की जाए तो चार माइक्रो से लेकर के आठ माइक्रो तक होता है। शेप के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि शेप में सबसे ज़्यादा वेरिएशन अगर देखने को मिलती है तो वो कहाँ पर देखने को मिलती है, शैवालों यानी एल्गी में देखने को मिलती है। क्लोरोप्लास्ट के विवरण यानी डिस्क्रिप्शन की बात करें कि इसके बारे में किसने बताया था, वो ह्यूगो वॉन मोल ने बताया था। तो ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना आप, है ना। अब देखो शैवालों में वेरिएशन देखने को मिलते हैं तो कौन से शैवाल में क्लोरोप्लास्ट किस टाइप का होता है ये थोड़ा सा हम देखेंगे। देखो ये इंपॉर्टेंट है भैया, क्लेमाइडोमोनास। ये जो क्लेमाइडोमोनास है उसमें जो क्लोरोप्लास्ट है वो कैसे होते हैं, कप नुमा शेप के होते हैं, कप के आकार की आकृति इनमें पाई जाती है। यूलोथ्रिक्स, ठीक है, यूलोथ्रिक्स में कैसे पाए जाते हैं क्लोरोप्लास्ट, ग्रिडल शेप के पाए जाते हैं यानी मेखलाकार आकार के पाए जाते हैं। जाइगेनेमा की बात की जाए तो जाइगेनेमा में आ, क्लोर, क्लोरोप्लास्ट है वो कैसे होते हैं, स्टार शेप्ड होते हैं, तारे के आकार के होते हैं। और स्पाइरोगायरा की बात की जाए तो इसमें कैसे होते हैं, सर्पिलाकार होते हैं यानी स्पाइरल के रूप में इनमें क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। वाउचेरिया में कैसे होते हैं, डिस्क कोइड होते हैं, डिस्क नुमा पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखो क्लेमाइडोमोनास और उडोगोनियम, इन दोनों में जो पाए जाते हैं क्या क्लोरोप्लास्ट कैसे आकार के होंगे, जालनुमा होंगे। इंग्लिश में इसको क्या बोला जाता है, रेटिकुलेट बोला जाता है, ठीक है। तो ये सवाल है और इनमें इस तरीके के आकार का क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। अब देखो यहाँ पर जो हायर प्लांट्स होते हैं ना, हायर प्लांट्स यानी उच्च पादप, उनमें कैसे पाए जाते हैं क्लोरोप्लास्ट? उनमें ओवल शेप का मिल सकता है, उनमें आपको स्फेरिकल साइज का मिल सकता है, शेप का मिल सकता है। साइज तो क्या, शेप यानी आकार, आकार के बारे में हम बात कर रहे हैं, और लेंस शेप मिल सकता है। ठीक है, ध्यान से सुना, उच्च पादपों में जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं वो पर सेल 20 से 40 के आसपास पाए जाते हैं। लिख लेना है ना कि जो हायर प्लांट्स होते हैं उनमें क्लोरोप्लास्ट की संख्या के बारे में हम बात करें तो 20 से 40 के आसपास पर सेल में पाए जाते हैं। ठीक है, अब आगे देखिए, नंबर की बात करेंगे हम क्लोरोप्लास्ट की, तो ये जो क्लोरोप्लास्ट है इसमें क्लोरेला, क्लेमाइडोमोनास और यूलोथ्रिक्स, इनमें क्लोरोप्लास्ट एक कोशिका में एक ही पाया जाता है, यानी पर सेल एक क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। किसमें? क्लोरेला, क्लेमाइडोमोनास और यूलोथ्रिक्स। समझ में आ गया ना। अब जाइगिनीमा टू पर सेल पाया जाता है। टू पर सेल का मतलब क्या हुआ? एक कोशिका में दो क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। ठीक है, दो से चौदह पर सेल, पर सेल स्पाइरोगायरा। अब स्पाइरोगायरा में दो से चौदह तक क्या पाए जाते हैं? क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। आकार कैसा होता है? स्पाइरल आकार के होते हैं। नाम से पता चल रहा है स्पाइरोगायरा में कैसे होंगे? स्पाइरल आकार के होंगे। क्या, किसके बारे में हम बात कर रहे हैं? क्लोरोप्लास्ट के बारे में हम बात कर रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, छायाप्रिय पादपों में क्लोरोप्लास्ट ज़्यादा संख्या में होते हैं और कैसे होते हैं? बड़े भी होते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना। अब हम स्ट्रक्चर के बारे में हम बात करेंगे। स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रही है ना? अरे आ रही है ना। अब देखो, ये जो बाहर की झिल्ली है इसको क्या कहा जाता है? आउटर मेम्ब्रेन कहा जाता है। और ये जो अंदर वाली है इसको क्या कहा जाता है? इनर मेम्ब्रेन कहा जाता है। आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में एक स्पेस पाया जाता है, इसको पेरीप्लास्टिडियल स्पेस कहा जाता है, जो लगभग सौ एंगस्ट्रम का होता है, है ना। वैसे हम माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ चुके हैं। माइटोकॉन्ड्रिया में भी मैंने आपको बताया था कि बाहर आउटर मेम्ब्रेन पाई जाती है और अंदर की जो झिल्ली होती है उसको इनर मेम्ब्रेन कहा जाता है। आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में एक स्पेस पाया जाता है जिसको क्या कहा जाता था? पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस कहा जाता था। भाई माइटोकॉन्ड्रिया में था तो माइटोकॉन्ड्रियल हो गया, और यहाँ पर हम प्लास्टिड पढ़ रहे हैं तो ये क्या हो गया? पेरीप्लास्टिडियल हो गया। समझ में आ गया ना? बस वही बात है।
माइटोकॉन्ड्रिया की तरह ही लवक में भी क्या होता है, लवक की जो आउटर मेम्ब्रेन है वो कैसी होती है, पारगम्य होती है। पारगम्य होने का रीजन है कि इस पर पोरीन प्रोटीन पाई जाती है और जो इनर मेम्ब्रेन होती है वो कैसी होती है, अपारगम्य होती है। समझ में आ रहा है ना। अब देखो ये यहाँ पर सीको जैसी ढेरी आपको नजर आ रही है, इसको ग्रेना कहा जाता है। ग्रेना में लाइट रिएक्शन कंप्लीट होती है, प्रकाशीय अभिक्रिया क्या होती है, संपन्न होती है। वहीं अगर हम बात करें ये जो स्पेस, ये जो नज़र आ रहा है आपको ये वाला पार्ट, इसको क्या कहा जाता है, स्ट्रोमा कहा जाता है। और स्ट्रोमा में, स्ट्रोमा में अप्रकाशिकीय अभिक्रिया होती है, यानी डार्क रिएक्शन होती है। तो मैं पूछूं आपको डार्क रिएक्शन कहाँ होती है, तो आप कहोगे स्ट्रोमा में होती है। लाइट रिएक्शन की बात की जाए तो वो कहाँ पर होगी, ग्रेना में होगी। समझ में आ रहा है ना। अब देखिए, अब देखो ये इनको क्या कहा जाता है, ग्रेना कहा जाता है। ये, ये वाला भाग, ये एक, ये क्या कहलाता है, थाइलेकोइड्स कहलाता है। तो थाइलेकोइड्स आपस में मिलकर के सीको जैसी ढेरी जैसी स्ट्रक्चर आपको नजर आ रही है, इसी को क्या कहा जाता है, ग्रेना कहा जाता है। ग्रेना के ऊपर क्या पाए जाते हैं, अरे ग्रेना के ऊपर क्या पाए जाते हैं, क्वांटासोम्स पाए जाते हैं, है ना। और ये जो क्वांटासोम्स है यही क्लोरोप्लास्ट की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है, संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है किसकी, हरित लवक की, क्लोरोप्लास्ट की। कौन, क्वांटासोम्स। समझ में आ गया। अब देखो ये दो ग्रेना आपस में इस तरीके से जुड़े हुए नजर आ रहे हैं ना, अरे आ रहे हैं ना, इनको क्या कहा जाता है, फ्रेट चैनल यानी स्ट्रोमा झिल्ली कहा जाता है और इसी को स्ट्रोमा लैमिली भी कहा जाता है, एक ही बात है, ठीक है। तो ये थी स्ट्रक्चर किसकी, अरे किसकी, क्लोरोप्लास्ट यानी लवक की स्ट्रक्चर है। समझ में आ रहा है ना। अब देखो मैं फटाफट रिपीट करती हूँ। देखो बाहर की झिल्ली है, इसको क्या कहा जाता है, आउटर मेम्ब्रेन कहा जाता है, पारगम्य होती है, इस पर पोरिन प्रोटीन पाई जाती है। अंदर की जो है मेम्ब्रेन, इसको इनर मेम्ब्रेन कहा जाता है, ये कैसी होती है, अपारगम्य होती है। तो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस पाया जाता है उसको पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस कहा जाता है। ये जो भाग है इसको स्ट्रोमा कहा जाता है, ठीक है। और इसमें कौन सी रिएक्शन होती है, डार्क होती है, ठीक है। ये सिको जैसी स्ट्रक्चर नज़र आ रही है, इसको ग्रेना कहा जाता है। और इसमें कौन सी अभिक्रिया संपन्न होती है, लाइट रिएक्शन होती है। थाइलेकोइड्स से आपस में मिल, थाइलेकोइड्स आपस में मिल करके क्या बनाते हैं, ग्रेना बनाते हैं, है ना।
ग्रे और ग्रेना के ऊपर क्वांटासोम्स स्ट्रक्चर पाई जाती है। ये ग्रेना के ऊपर क्या, थाइलेकोइड्स के ऊपर है ना। देखो ये इनको थाइले, देखो ये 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 क्या होते हैं, थाइलेकोइड्स होते हैं। थाइलेकोइड्स आपस में मिलकर के ग्रेना बनाते हैं और थाइलेकोइड्स के ऊपर क्या पाए जाते हैं, क्वांटासोम्स पाए जाते हैं। आपस में इस तरीके से जुड़े हुए होते हैं स्ट्रोमा झिल्ली के द्वारा या फिर स्ट्रोमा लेमेली के द्वारा, ठीक है। तो ये थी एक स्ट्रक्चर जो बहुत अच्छे से क्लियर करती। मैं ये मान के चल रही हूँ ये सारी चीज़ें आपको आती हैं, नहीं आती तो याद कर लेना। अब देखो ये तो मैंने आपको बता ही दिया है, माइटोकॉन्ड्रिया जब पढ़ाया था ये थोड़ी सी वही बातें यहाँ पर लिखी हुई है, मैं बता चुकी हूँ ये बातें। यदि माइटोकॉन्ड्रिया की बाहरी झिल्ली को हटा दिया जाए, हटा दिया जाए तो इसको क्या कहेंगे, माइटोप्लास्ट कहेंगे। भाई माइटोकॉन्ड्रिया की जो आउटर मेम्ब्रेन है उसको हटा दे तो क्या कहेंगे उसको, माइटोप्लास्ट कहेंगे। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिकीय भट्टी भी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया जब पढ़ो वहाँ पर ये चीज़ें लिख लेना, वैसे बताई है, ये वाली बात नहीं बताई, ऊपर वाली तो मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। अब देखो क्लोरोप्लास्ट हरित लवक है ना, हरित लवक में ग्रेना होता है और क्या होता है, स्ट्रोमा होता है। स्ट्रोमा में डार्क रिएक्शन होती है, अप्रकाशीय अभिक्रिया होती है, और ग्रेना में लाइट रिएक्शन होती है यानी प्रकाशीय अभिक्रिया होती है। देखो ग्रेना के बारे में हम पढ़ेंगे, झिल्लियों से निर्मित तंत्र है। झिल्लियों से क्या होता है, झिल्लियों से मिलकर के बना हुआ होता है। ग्रेना जिन झिल्लियों से बनता है उसको क्या कहा जाता है, थाइलेकोइड्स कहा जाता है, ऐसे बताया था ना। ये थाइलेकोइड्स आपस में मिलकर के क्या बनाते हैं, ग्रेना बनाते हैं। एक हरित लवक में 40 से 60 क्या होते हैं, ग्रेना होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, 40 से 60 होते हैं। प्रत्येक ग्रेना में थाइलेकोइड्स 10 से लेकर के 100 पाए जाते हैं। हम्म ये जो थाइलेकोइड्स झिल्लियाँ हैं वो करीबन 10 से 100 होती है, प्रत्येक ग्रेना की बात चल रही है। अब देखो ये बता चुकी हूँ, ये सिक्के जैसी ढेरी आपको नजर आ रही है, इसको क्या कहा जाता है, ग्रेना कहा जाता है। और ये थाइलेकोइड्स आपस में मिलकर के इसको बनाती हैं। यहाँ पर फोटोसिंथेसिस की अभिक्रिया चलती है, ठीक है भाई, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिकीय अभिक्रिया चलती है। और ये क्या होती है, लाइट रिएक्शन है। अरे भाई इंग्लिश में क्या बोलेंगे, लाइट रिएक्शन कहाँ पर कंप्लीट होती है, ग्रेना में कंप्लीट होती है। थाइलेकोइड के नाम के बारे में हम बात करें तो ये किसने दिया था, मैनके ने दिया था, ठीक है, याद रखेंगे मैनके ने दिया था। थाइलेकोइड्स पर क्या पाए जाते हैं, क्वांटासोम पाए जाते हैं। क्वांटासोम का जो नाम है वो पार्क बिगिंस ने दिया था। मैं रफ्तार से चल रही हूँ, ठीक है ना, पार्क बिगिंस ने दिया था। ये जो क्वांटासोम है ये हरित लवक की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। जैसे हमारे शरीर की क्रियात्मक इकाई क्या होती है, संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई, अरे क्या होती है, सेल होती है ना, कोशिका होती है ना।
नहीं होती क्या? होती है ना। उसी तरीके से हरित लवक की होती है क्वांटासोम, ठीक है। एक क्वांटासोम में 230 क्लोरोफिल अणु पाए जाते हैं। कितने? 230 क्लोरोफिल अणु पाए जाते हैं। और ये क्या होते हैं? हरे रंग का वर्णक होता है ये क्लोरोफिल, ठीक है। देखो क्लोरो का मतलब ही क्या होता है? ग्रीन होता है, और फिल का मतलब क्या होता है? लीफ होता है। तो जो पत्तियां होती है उनका हरा रंग किसकी वजह से होता है? क्लोरोफिल की वजह से होता है। क्लोरोफिल किस में पाया जाता है और किस में पाया जाता है? हरित लवक में ही तो पाया जाता है, है ना। क्लोरोफिल क्या करता है? लाइट को ट्रैप करता है। लाइट को क्या करता है? ट्रैप करता है और फिर फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करता है। अब देखो ये जो क्लोरोफिल है, chlorophyll isolation was done by Quevenne, है ना। क्लोरोफिल का आइसोलेशन किसने किया? केवेंचू ने किया, या फिर क्लोरोफिल नाम किसने दिया? केवेंचू ने दिया, याद रख लेना, ठीक है। सेल, ये एक प्लांट सेल है, रटना नहीं है, ध्यान से सुनना। ये प्लांट सेल है, प्लांट सेल में क्या पाया जाता है? क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, पता है ना, क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। क्लोरोप्लास्ट में ग्रेना होता है। ग्रेना किससे मिलकर के बना हुआ होता है? थाइलेकोइड्स से मिलकर के बना हुआ होता है। थाइलेकोइड्स के ऊपर ऊपर क्या पाया जाता है? क्वांटासोम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? क्वांटासोम पाया जाता है। क्वांटासोम में क्लोरोफिल होता है, यानी एक क्वांटासोम में 230 क्लोरोफिल अणु पाए जाते हैं। ये जो क्लोरोफिल है ये क्या करता है? सन यानी सूर्य से लाइट को क्या करता है? ट्रैप करने का काम करता है और फिर फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करता है। समझ में आ गया? फिर से सुनो भाई, सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट में ग्रेना होता है और ग्रेना में थाइलेकोइड्स होते हैं, यानी थाइलेकोइड्स झिल्लियाँ आपस में मिलकर के किसका निर्माण करती है? ग्रेना का करती है। और ये जो थाइलेकोइड्स है ये इनके ऊपर क्या पाए जाते हैं? क्वांटासोम पाए जाते हैं। क्वांटासोम में क्लोरोफिल पाया जाता है। क्लोरोफिल क्या करता है? सूर्य से लाइट को ट्रैप करता है और फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करता है। सिंपल सी बात है, हाँ? या तो देखो करना ही पड़ेगा, मेहनत आपको करनी ही पड़ेगी, कोई इलाज नहीं है। जितना जल्दी कर ले उतना ही अच्छा है। हम्म? और हाँ बच्चा पार्टी वीडियो देखे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, मुझे पता तो चले भाई कौन सा बच्चा देख रहा है कौन सा नहीं देख रहा है। आ, हमारे आपस में बातचीत का जो तरीका है वो सिर्फ और सिर्फ कमेंट है, अब करोगे तो ही मुझे पता चलेगा, है ना। वैसे मैं देखती हूँ सारे कमेंट और रिप्लाई भी करती हूँ, क्योंकि इतना बड़ा चैनल हमारा है नहीं, जो भी बच्चा करता है वो मोस्टली मैं देखती हूँ सबके। हाँ कई बार हो सकता है कि मतलब देखा नहीं हो, निकल गया हो, ऐसा हो सकता है, बाकी मैं देखती ही देखती हूँ।
तो किया करो कमेंट, है ना भाई। आप कमेंट करते हो तो मुझे भी पता चलता है बच्चे देख रहे हैं, और नहीं देखते, नहीं कमेंट करते तो मुझे लगता है देखते ही नहीं है, तो फिर वीडियो क्यों बनाना, सही है। अब देखो नोट, नोट में देखो ग्रेना आपस में स्ट्रोमा लैमेली या फिर फ्रेट चैनल या लार्जर थाइलेकोइड से क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं। बताया था ना इस तरीके से जो ये तो क्या होते हैं, ग्रेना होते हैं, ये आपस में इस तरीके से जुड़े हुए होते हैं। इनको क्या बोला जाता है, फ्रेट चैनल या फिर लार्जर थाइलेकोइड्स या फिर इसी को स्ट्रोमा लैमेली बोला जाता है, ठीक है। अब देखिए जो क्लोरोफिल होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं, आठ टाइप के होते हैं। कितने होते हैं, आठ टाइप्स होते हैं। देखो क्लोरोफिल ए ये यूनिवर्सल पिगमेंट होता है। क्या होता है, यूनिवर्सल पिगमेंट होता है, यानी यूनिवर्सल का मतलब क्या होता है, सब में पाया जाता है। क्लोरोफिल ए सब में पाया जाता है। क्लोरोफिल बी की बात करें तो ये रेड एल्गी में पाया जाता है, ब्राउन एल्गी में पाया जाता है और ब्लू ग्रीन एल्गी में पाया जाता है। क्या होता है, पाया जाता है, ठीक है। और क्लोरोफिल सी के बारे में हम बात करें तो ये ब्राउन एल्गी, ब्राउन एल्गी में पाया जाता है और इसकी जो क्लास होती है वो कौन सी होती है, फियोफाइसी होती है। क्लोरोफिल डी के बारे में हम बात करें तो ये रेड एल्गी में पाया जाता है और इसकी जो क्लास होती है वो कौन सी होती है, रोडोफाइसी होती है। क्लोरोफिल ई की बात करें तो जेंथोफाइसी में पाया जाता है। और जो क्लोरोफिल सी वाला है ना, इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है, पेपर देख लेना आप चाहिए, आता है question. Chlorophyll A universal pigment है, सब में पाया जाता है। Chlorophyll B red algae, brown algae और ब्लू ग्रीन एल्गी में पाया जाता है। क्लोरोफिल सी ब्राउन एल्गी में पाया जाता है। क्लोरोफिल डी रेड एल्गी में पाया जाता है। क्लोरोफिल ई जेंथोफाइसी में पाया जाता है, ठीक है। अब देखिए ये जो क्लोरोफिल ए है उसमें ग्रुप पाया जाता है, मिथाइल ग्रुप पाया जाता है। किसमें, क्लोरोफिल ए। क्लोरोफिल ए सब में पाया जाता है, यूनिवर्सल है ये, है ना। और क्लोरोफिल बी इसमें सी एच ओ ग्रुप पाया जाता है, यानी सी एच ओ ग्रुप को क्या कहा जाता है, एल्डिहाइड ग्रुप कहा जाता है। आप सबको पता है, केमिस्ट्री वगैरह हमने सबने पढ़ी है, है ना। तो इलेवन से लेकर के आप ग्रेजुएशन लेवल तक केमिस्ट्री पढ़ते हो, उसके बाद में सेपरेशन होता है सब्जेक्ट का, तो ये पता ही है आप सबको। मिथाइल ग्रुप किस में पाया जाता है, क्लोरोफिल ए में पाया जाता है। और एल्डिहाइड ग्रुप किस में पाया जाता है, क्लोरोफिल बी में पाया जाता है। अब देखो बैक्टीरियो क्लोरोफिल ए और बैक्टीरियो क्लोरोफिल बी, ये पर्पल सल्फर बैक्टीरिया है, बैंगनी गंधक जीवाणु है, ध्यान रखना। बैक्टीरियो विरिडिन ये ग्रीन बैक्टीरिया है, है ना, क्या है, ग्रीन बैक्टीरिया है। अब देखो क्लोरोफिल की स्ट्रक्चर के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। जो स्ट्रक्चर है वो देख लो भैया, ये लो, क्लोरोफिल की स्ट्रक्चर के बारे में हम बात करें तो इसमें हेड पाया जाता है और क्या पाया जाता है, टेल पाई जाती है। हेड में चार पायरोल रिंग पाई जाती है। कितनी पाई जाती है? चार पाई जाती है। देखो ये क्या है, ये हेड है, इसमें चार आपको रिंग नजर आ रही है, एक ये हो गई, दो, तीन और ये चार। ये जो पार्ट है ये हेड वाला पार्ट है और इसमें पायरोल रिंग पाई जाती है। नजर आ रही है ना? अरे नजर आ रही है ना, ये वाली, ये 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 और ये, है ना, चार है, इसकी वजह से इनको टेट्रा पायरोल रिंग कहा जाता है। और चार को एक जगह, एक जगह इनको क्या कहा जाता है, पोरफायरिन रिंग कहा जाता है। तो ये हेड वाला पोर्शन है, ठीक है। नीचे आपको यहाँ पर टेल भी नजर आ रही आ रही है ना, इसको फाइटोल टेल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फाइटोल टेल कहा जाता है। तो ये स्ट्रक्चर थी किसकी, क्लोरोफिल की, समझ में आ गया ना। और इसके मिड में आपको क्या नज़र आ रहा है, मैग्नीशियम नज़र आ रहा है, आ रहा है ना? हम्म, अरे आ रहा है ना या फिर नहीं आ रहा? तैयारी कर लो भैया, दस जुलाई को बजट पेश होगा ना, खुशखबरियाँ आएंगी हंड्रेड परसेंट, है ना। जितना अच्छे से कर सको उतना ही अच्छा है, और जितनी जल्दी आपका सिलेबस कंप्लीट होता है उतना और भी अच्छा है। रिवीजन जितना जल्दी जितनी बार कर सको वो उससे भी ज़्यादा अच्छा है। हम्म, अब देखो, क्लोरोफिल को बर्न कर देने पर राख में क्या बनता है या नहीं क्या बचता है? क्या बचेगा? मैग्नीशियम बचेगा। हम्म, भाई क्लोरोफिल को जब जलाओगे तो उसमें राख में क्या बचेगा? मैग्नीशियम बचेगा। अब देखो क्लोरोफिल ए ये कलर देता है, ब्लूइश ग्रीन देता है, और क्लोरोफिल बी ये कलर देता है, येलोविश ग्रीन देता है, ठीक है। Yellowish green chlorophyll B, chlorophyll A bluish green, ठीक है, थोड़े एक जैसे से हैं, ध्यान रखना। अब देखो क्लोरोप्लास्ट के संगठन देखिए, यहाँ पर संगठन, संगठन में क्या कुछ होता है, देखो प्रोटीन होता है, ध्यान रखना भैया, फोस्फोलिपिड होता है, क्लोरोफिल पिगमेंट होता है, कैरोटीनॉइड्स होते हैं, और साथ में क्या होते हैं, एंजाइम भी होते हैं। एंजाइम के बारे में हम बात करें तो डीएनए पॉलीमरेज होता है और आरएनए पॉलीमरेज होता है। ये क्लोरोप्लास्ट का संगठन है। अब देखो मैं इसमें क्या करूं, याद ही करना पड़ेगा कि प्रोटीन होता है, फोस्फोलिपिड होता है, क्लोरोफिल पिगमेंट होता है, कैरोटीनॉइड्स होते हैं, एंजाइम होते हैं। एंजाइम के बारे में हम बात करें तो डीएनए पॉलीमरेज और आरएनए पॉलीमरेज होते हैं, ठीक है। बार बार घर पे बोलना, मम्मी बोले क्या बोल रहे हो, क्या आपको समझ नहीं आएगा, लेकिन मेरे को क्या करना है, बार बार रिवाइज करना है, ठीक है, रिवाइज करना है तो बार बार बोलो, पकाते रहो घर वालों को। स्ट्रोमा देखो, प्रकाश संश्लेषण की अप्रकाशिकीय अभिक्रिया चलती है, ठीक है, किसमें चलती है, स्ट्रोमा में चलती है। ये कैसी होती है, डार्क रिएक्शन होती है। क्वेश्चन पूछा जाता है डार्क रिएक्शन कहाँ कंप्लीट होती है, सीधा सा क्वेश्चन आएगा तो स्ट्रोमा में होती है, क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में होती है।
क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में सेवेंटी एस टाइप के क्या पाए जाते हैं, राइबोसोम पाए जाते हैं। इस कारण से ये अपना खुद का क्या बना सकते हैं, प्रोटीन बना सकते हैं। ठीक है भाई, स्ट्रोमा में क्या पाए जाते हैं, राइबोसोम पाया जाता है। राइबोसोम भी कौन सा पाया जाता है, सेवेंटी एस प्रकार का पाया जाता है। ये बात मैंने जब माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ाया था तब भी बताया था। माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में राइबोसोम पाया जाता है। राइबोसोम भी कौन सा पाया जाता है, सेवेंटी एस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है, यानी प्रोटीन निर्माण, प्रोटीन का जो निर्माण होता है, अरे कौन करता है, राइबोसोम करता है। अब राइबोसोम है इनके पास तो ये अपना खुद का प्रोटीन बना सकते हैं कि नहीं बना सकते, बना सकते हैं, बना सकते हैं ना। अब देखो क्लोरोप्लास्ट में सर्कुलर डीएनए पाया जाता है, वृत्ताकार डीएनए पाया जाता है, और ये जो डीएनए होता है वो कैसा होता है, जीसी रिच डीएनए होता है। इसका क्या मतलब हुआ जीसी रिच का है, ग्वानिन और साइटोसिन की मात्रा अधिक पाई जाती है, किससे, एडेनिन और थाइमिन से। ठीक है, और माइटोकॉन्ड्रिया का जो डीएनए था वो भी ऐसा ही था। भाई कंपैरिजन क्यों कर रही हूँ, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया मैंने आपको पढ़ा दिया, क्या कर दिया, पढ़ा दिया। तो उसका डीएनए भी कैसा होता है, उसका डीएनए भी सर्कुलर होता है, उसकी डीएनए में भी ग्वानिन और साइटोसिन की मात्रा अधिक पाई जाती है। अब ये बताओ इनके पास डीएनए है और डीएनए क्या काम करता है, प्रतिकृतियन का काम करता है, यानी रेप्लिकेशन का काम करता है, यानी कॉपीज बनाने का काम करता है। तो ये अपनी कॉपी खुद बना सकते हैं कि नहीं बना सकते, बना सकते हैं ना। किसी कोशिका पर डिपेंड होने की ज़रूरत है क्या इनको, नहीं है, क्योंकि इनके खुद के पास खुद का डीएनए होता है और खुद का क्या होता है, राइबोसोम भी होता है, तो ये खुद की प्रोटीन भी बना सकते हैं। तो मैं ये कह दूं कि प्लास्टिड है वो अर्ध, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है। कह दूं क्या मैडम जी, कह दो, कह दो, माइटोकॉन्ड्रिया भी अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है। समझ में आ गया ना। अब देखो पढ़ लो एक बार, बता दिया वैसे मैंने ये सारी चीज़ें आपको, पढ़ लो तसल्ली हो जाए। राइबोसोम की उपस्थिति के कारण, डीएनए की उपस्थिति के कारण हरित लवक क्रम से प्रोटीन का निर्माण वह अपनी स्वयं की कॉपी बना सकता है, इसलिए लिए इसको अर्ध स्वायत्त कोशिकांग कहा जाता है, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेल इसको कहा जाता है। ठीक है, राइबोसोम की उपस्थिति के कारण और डीएनए की उपस्थिति के कारण इसको क्या कहा जाता है, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेल कहा जाता है। ठीक है, अब देखो हर एक नए हरित लवक की उत्पत्ति पूर्व उपस्थित हरित लवक से होती है। माइटोकॉन्ड्रिया में यही बात बताई थी, हर एक नए माइटोकॉन्ड्रिया की उत्पत्ति पूर्व उपस्थित माइटोकॉन्ड्रिया से होती है। हर एक कोशिका की उत्पत्ति पूर्व उपस्थित कोशिका से होती है। सेम है, तीनों में एक जैसा ही है। और ये बात किसने बताई थी, रुडोल्फ विर्चो ने बताई थी कि हर एक नई कोशिका की उत्पत्ति पूर्व उपस्थित कोशिका से होती है, ये बात, और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। माइटोकॉन्ड्रिया में भी यही बात है, हर एक नए माइटोकॉन्ड्रिया की उत्पत्ति पूर्व उपस्थित माइटोकॉन्ड्रिया से होती है। हरित लवक में भी यही बात है, हर एक नए हरित लवक की उत्पत्ति पूर्व उपस्थित हरित लवक से होती है। ठीक है, बैक्टीरिया व क्लोरोफिल में काफ़ी क्या पाई जाती है, समानता पाई जाती है। देखो यहाँ पर दोनों में क्या क्या समानता पाई जाती है। दोनों की भारी झिल्ली पर पोरीन प्रोटीन पाई जाती है, पोरीन प्रोटीन पाई जाती है, इसकी वजह से जो भारी झिल्ली है वो कैसी होती है, पारगम्य होती है। दोनों में डीएनए पाया जाता है, कैसा होता है, वृत्ताकार डीएनए होता है। दोनों में राइबोसोम पाए जाते हैं, कैसे पाए जाते हैं, सेवेंटी एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। प्रोटीन की फैक्ट्री किस सेल ऑर्गेनेल को कहा जाता है, तो आप कहो कि राइबोसोम को कहा जाता है। ठीक है, अब देखो प्लास्टिडोम, ये जो है plastidome sum total of all plastid found in cell. ठीक है भाई, जो Plastids है एक कोशिका में जितने आ, मतलब लवक पाए जाते हैं उसकी संयुक्त संख्या को का, क्या कहा जाता है, प्लास्टिडोम कहा जाता है। एक कोशिका में उपस्थित समस्त लवकों के समूह को प्लास्टिडोम कहा जाता है। और वैसा ही माइटोकॉन्ड्रिया में भी था, वहाँ पर क्या कहा जाता था, कॉन्ड्रियोम कहा जाता था संयुक्त रूप से माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या को, याद है ना। अब देखो हरित लवक का कार्य सबको पता है क्या काम करता है, फोटोसिंथेसिस का काम करता है। भाई सीधी सी बात है, फोटोसिंथेसिस का काम करता है, ये तो बताने की जरूरत है ही नहीं, लेकिन फिर भी बता दिया। देखो अब देखो नोट, ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा अलग से लिखा है। अब देखो तीन प्रकार के जो लवक हैं वो एक दूसरे में क्या होते हैं, परिवर्तित हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं, परिवर्तित हो सकते हैं। तीन प्रकार के कौन कौन से बताए थे, ल्यूकोप्लास्ट बताया था, इसके बारे में मैंने आपको क्या बताया, ल्यूकोप्लास्ट होते हैं वो रंगहीन होते हैं, यानी इनमें कोई कलर नहीं होता है ना। क्लोरोप्लास्ट ये हरा रंग देते हैं, है ना। हरित लवक। क्रोमोप्लास्ट हरे रंग को छोड़ करके बाकी जो कलर होते हैं वो देते हैं क्रोमोप्लास्ट। तो ये जो लवक है वो तीनों एक दूसरे में क्या हो सकते हैं, परिवर्तित हो सकते हैं। कैसे होते हैं, देखो ल्यूकोप्लास्ट, देखो आपने टमाटर को देखा है, ल्यूकोप्लास्ट टमाटर को देखा है ना। अरे भाई टमाटर में जो ओवरी होती है वो कैसी होती है, कलरलेस। अब ये मत कहना कि टमाटर की ओवरी नहीं देखी, हाँ ऑब्वियसली नहीं देखी, लेकिन आपको ध्यान रखना है ये ओवरी कैसी होती है, कलरलेस होती है, उसमें कोई भी कलर नहीं होता है। अब मुझे ये बताओ कि ल्यूकोप्लास्ट में कोई कलर होता है क्या? ल्यूकोप्लास्ट कैसा होता है, रंगहीन होता है ना। अरे रंगहीन होता है ना, तो टमाटर की जो ओवरी है उसमें ल्यूकोप्लास्ट पाया जाता है, वो कलरलेस होती है। अब देखो ये ल्यूकोप्लास्ट है परिवर्तित हो जाएगा किसमें, क्लोरोप्लास्ट में। आप सबको पता है कि जो क्लोरोप्लास्ट है वो कैसा रंग देता है, हरा रंग देता है। और कच्चा टमाटर कैसा होता है, हरा होता है। तो कच्चे टमाटर के हरे रंग के लिए जिम्मेदार कौन होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है, ठीक है। अब देखो क्रोमोप्लास्ट, ये क्लोरोप्लास्ट परिवर्तित हो जाएगा क्रोमोप्लास्ट में। और आप सबको पता है कि क्रोमोप्लास्ट विभिन्न प्रकार के कलर देता है। पक्का टमाटर हो गया यहाँ पर, और पक्का टमाटर में क्या होता है, अरे पक्का टमाटर कैसा होता है, लाल होता है। और लाल किसकी वजह से होता है, क्रोमोप्लास्ट की वजह से होता है, है ना। वैसे तो लाइकोपीन होगा, लेकिन ये इस वजह से चेंज होता है, ठीक है। ल्यूकोप्लास्ट किस में परिवर्तित हो जाएगा, क्लोरोप्लास्ट में हो जाएगा। और क्लोरोप्लास्ट किसमें हो जाएगा, क्रोमोप्लास्ट में हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना। तो कलरलेस ओवरी फिर कच्चे टमाटर में परिवर्तित हो जाएगी, कच्चा टमाटर पक्के टमाटर में परिवर्तित हो जाएगा। तो इस तरीके से ये लवक एक दूसरे में क्या होते हैं, परिवर्तित होते हैं, ठीक है। तो ये क्लास तो यहीं अपनी क्या होती है, कंप्लीट होती है। आज मैंने क्या कुछ बताया एक नज़र डालेंगे, फिर क्लास को यहीं कंप्लीट करने की कंप्लीट करेंगे। देखो यहाँ से बताया लवक है ना, और सिम्फर ने इसको तीन भागों में बांटा, ल्यूकोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट तीन प्रकार का होता है, एल्यूरोप्लास्ट, एलाइयोप्लास्ट और एमाइलोप्लास्ट, ठीक है। अब देखो ये जो क्रोमोप्लास्ट है रंगीन लवक होता है, हरे रंग को छोड़ करके अन्य रंग ये देता है, ठीक है। इसके भी प्रकार बता दिए, रोडोप्लास्ट, फियोप्लास्ट और क्रोमेटोफोर। जो क्लोरोप्लास्ट है वो अलग-अलग वेरिएशन के एल्गी में देखने को मिलते हैं, उनकी वेरिएशन अलग-अलग देखने को मिलती है। इस तरीके से बता दिया कि इसमें ये पाया जाता है, ठीक है। स्ट्रक्चर मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दी, ठीक है। और ग्रेना और स्ट्रोमा के बारे में बता दिया। क्लोरोफिल के टाइप वगैरह हमने डिस्कस कर लिए, क्लोरोफिल की स्ट्रक्चर हमने देख ली, ठीक है। और बैक्टीरिया और क्लोरोप्लास्ट में क्या समानता होती है ये हमने डिस्कस कर लिया। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, और फिर मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।